Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है या तो जो बीटेक कर रहे हैं या बीटेक कर चुके हैं। सो, आज की वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं क्यों बीटेक के बाद MBA करना एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्यों आपको बीटेक के बाद MBA को सीरियसली परस्यू करना चाहिए एंड कैसे बीटेक और MBA के कॉम्बिनेशन से आपको शॉर्ट शॉर्ट एक Corporate Success का लेवल मिल सकता है। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ताकि ऐसी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड प्लीज आप हमारे साथ इंस्टाग्राम हैंडल पे भी कनेक्ट हो सकते हैं जो है Studybuzz underscore education. And अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमारे ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पे जाके आपको डाउट, आप अपना डाउट पोस्ट कर सकते हैं एंड डाउट फैकल्टीज आपका सारा डाउट सॉल्व कर देंगी। एंड फ्रेंड्स अगर आप स्टडी बज का पेन ड्राइव कोर्स लेना चाहते हैं तो उसकी कंप्लीट डिटेल्स आपको हमारी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी जो कि है W W W dot Studybuzz dot co dot in. यहीं जाके आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। एंड हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसकी वैलिडिटी थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक होती है, जिसमें topic wise test, sectional test और फुल लेंथ टेस्ट भी आपको ये सारे मिलते हैं। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसमें आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। इसके बारे में आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं एक बात करूं तो जो भी बच्चे बीटेक कर रहे होते हैं उनके माइंड के अंदर एक बहुत कॉमन डिलेमा होता है कि क्या मुझे MBA करनी चाहिए अपनी बीटेक के बाद, या मुझे एमटेक करनी चाहिए, या मुझे जॉब करनी चाहिए, तो मुझे एक्चुअली Engineering के बाद क्या करना चाहिए। सो, आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको बताने वाला हूं कि क्यों आपको MBA परस्यू करनी चाहिए अपनी Engineering के बाद, जिसका सबसे बड़ा रीजन तो ये है कि आप उस कॉर्पोरेट लैडर में जिसमें आप एंटर होना चाहते हो उसके अंदर आप डेफिनेटली क्लाइंब कर पाओगे, ज्यादा आगे आप जा पाओगे, ज्यादा तेजी से आपकी ग्रोथ होगी। क्यों? Because जो बच्चे, अ, B.Tech as well as MBA कर लेते हैं, बहुत अच्छा ये कॉम्बिनेशन बन जाता है of knowledge and skill to give a boost to their career. तो जो आपको स्टेप धीरे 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 आपको क्रॉस करने थे, वो अगर आप MBA कर लेते हो तो श्योरली आप वो तेजी से क्लाइंब करके जा सकते हो। इसके बाद क्या होता है कि मैनेजमेंट की एजुकेशन इंजीनियर्स को हेल्प करती है कि वो supervisory as well as visionary roles तक भी राइज कर जाए। ऐसा ही ना हो कि वो जस्ट टेक्निकल रोल्स के अंदर ही रह जाए, फिर वो supervisory as well as visionary यानी कि लीडरशिप वाले रोल्स ऑफ जो कंपनी के होते हैं टॉप रोल्स, वहां तक भी वो राइज कर सकते हैं। एंड अगर आप ये नहीं करते हो तो Engineering के ऑप्शन के बाद, सिर्फ Engineering के बाद ये ग्रोथ कंपैरेटिवली स्लो होती है एंड MBA के बाद ये ग्रोथ कंपैरेटिवली काफी फास्ट हो जाती है।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, इससे आप अपने मिड करियर की सैचुरेशन पॉइंट भी अवॉइड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कैसे, अगर आप बीटेक करो तो आपके माइंड में सबसे पहले तो यही आता है ना, हाँ यार मुझे टेक कंपनीज में जाना है, परफेक्ट है, बिल्कुल जाना चाहिए। आप टॉप टेक कंपनीज को आप बिल्कुल परस्यू कर सकते हो, अगर वहां पे आपकी रिक्रूटमेंट हो जाती है तो बहुत अच्छे ऑप्शंस आपके पास होते हैं, वहां भी आप बहुत राइज कर सकते हो। लेकिन जनरली देखा गया है कि मिड करियर के अंदर बच्चों को एक करियर सैचुरेशन पॉइंट आ जाता है जहां पे एक पर्टिकुलर पॉइंट के बियॉन्ड आपको राइज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। एज वेल एज कई बार ये भी देखा गया है जहां प्योरली टेक्निकल बैकग्राउंड होता है वहां बर्नआउट फेज ज्यादा जल्दी आ जाता है, बिकॉज बच्चों को ऐसा लगता है कि यार अब मिड करियर के अंदर जहां हमारी वर्क था वो थोड़ा स्टेबल होना चाहिए, वो और ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है, जिसकी वजह से we are feeling burnout. तो अगर MBA आपने करी होती है तो इससे डाइवर्स ऑप्शंस और करियर अपॉर्चुनिटीज आपके लिए ओपन हो जाती है, बहुत सारी प्रोफाइल्स भी आपके लिए ओपन हो जाती है। फिर आपको जरूरी नहीं है कि आपको सिर्फ ही टेक बैकग्राउंड में रहना है, फिर आप मैनेजमेंट रोल्स के अंदर भी आ सकते हो, जहां पे जो आपकी ग्रोथ है वो और सब्सटैंशियली हो सकती है। उसके बाद है फ्रेंड्स कि आप मैनेजमेंट की डिग्री के साथ जो आपकी एक बहुत अच्छी स्किल डेवलप होती है वो मैनेजरियल स्किल्स डेवलप होती हैं। कैसे कि जो इंजीनियर्स होते हैं बच्चे, उनका टेक्निकल बैकग्राउंड होता है, जिसकी वजह से उनका जो साइंटिफिक बेंट ऑफ माइंड है वो ऑलरेडी बिल्ड हो चुका होता है। यानी कि दो साल स्कूल में आपने इलेवन ट्वेल्थ में हायर साइंस पढ़ी है, फिर चार साल आपने बीटेक के अंदर लगाए हैं, जहां पे आपका साइंटिफिक बेंट ऑफ माइंड अब डेवलप हो चुका है। तो फ्रेंड्स MBA की हेल्प से क्या होता है कि आप human side and human elements of the business environment को भी समझने लग जाते हो। यानी कि टेक्निकल बैकग्राउंड तो आपका स्ट्रांग हो ही गया, जो कि एक बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट है आज की डेट में, लेकिन बिजनेस ह्यूमन से बनता है, तो ह्यूमन का जो एलिमेंट है एंड बिजनेस एनवायरनमेंट को कैसे मैनेज करना है वो भी आप सीखते हो, क्योंकि MBA में आपको ऐसे प्रोग्राम्स पढ़ाए जाते हैं जिसमें ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट और ये सारे कोर्सेज होते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को कंट्रोल कैसे करना है। सो डाइवर्स सब्जेक्ट्स जो आपको ये सिखाए जाते हैं वो आपकी मैनेजरियल स्किल्स बिल्ड कर देते हैं, जो कि आपको श्योरली बहुत हेल्प करती है आपकी कॉर्पोरेट सर्विस, आपकी कॉर्पोरेट जॉब, आपके कॉर्पोरेट टेन्योर के अंदर, क्योंकि आपको सिखाया जाता है कि आपको लीडरशिप कैसे एग्जिबिट करनी है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड कैसे होना चाहिए, self confidence, networking, time management, planning और भी बहुत सारी मैनेजरियल स्किल्स आपको सिखाई जाती है, जो कि श्योरली आपको आपकी कॉर्पोरेट जॉब के अंदर बहुत हेल्प करती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जो कि एक बहुत ही अट्रैक्टिव रीजन भी है, वो है बेटर सैलरी इन हैंड। अगर हम कंपेयर करें एवरेज सैलरी उन बच्चों की जिन्होंने सिर्फ बीटेक किया है, ठीक है, जो सारे बीटेक, इसके अंदर मैं हर तरीके के कॉलेज के बच्चों को इंक्लूड कर रहा हूं, एंड एवरेज सैलरी उन बच्चों की जिन्होंने प्लस MBA भी करा है, यानी कि बीटेक के बाद MBA भी कर लिया है, तो श्योरली जिन्होंने MBA करा है उनकी एवरेज सैलरी हाई होती है एज as compare to those बच्चे जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ बीटेक की है। तो अगर आपको अपने करियर के अंदर ग्रोथ चाहिए, अगर आपको बेटर सीटीसी चाहिए, अगर आपको बेटर सैलरी चाहिए, तो MBA एक बहुत ही ल्यूक्रेटिव ऑप्शन है जो कि इस समय बहुत ही ज्यादा डिमांड में है, बहुत ही ज्यादा ट्रेंड के अंदर है। सो MBA की डिग्री से श्योरली जो आपकी सैलरी है वो सब्सटैंशियली बढ़ सकती है, प्रोवाइडेड आपने अच्छे कॉलेजेस से, टॉप MBA कॉलेजेस से, टॉप बी स्कूल से अपनी एजुकेशन करी है। तो उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट चीज जो बहुत अच्छी है वो है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कैसे कि बीटेक के बाद जब बच्चे MBA के अंदर आते हैं तो वहां पे एनवायरनमेंट काफी डिफरेंट होता है, क्योंकि MBA के करिकुलम में आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई नहीं कराई जाती, आपको ग्रुप डिस्कशंस होते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, कॉन्टिन्यूअस प्रेजेंटेशंस होते हैं, इंडस्ट्री विजिट्स होती है, गेस्ट फैकल्टी से आपको इंटरेक्शन करने के लिए मिलता है, इंटर्नशिप्स होती हैं। इससे आपका क्या होता है, आपकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है, आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी डेवलप होती हैं, एंड ये सारी चीजें आपको फ्यूचर में बहुत ज्यादा हेल्प करती है। जब आप मैनेजर बनते हो तो उसके अंदर ये सारी चीजें आपको डेफिनेटली बहुत ज्यादा हेल्प करती है। उसके बाद friends last but not the least एक बहुत ही मेजर रीजन है कि बच्चों का जो जो टेक बैकग्राउंड से होते हैं उनको एक एज होता है क्वांट्स एंड डीआईएलआर के अंदर। रीजन बीइंग जो बच्चे टेक्निकल बैकग्राउंड से है उनका, जैसे कि मैंने आपको बताया था, एक साइंटिफिक बेंट ऑफ माइंड बन चुका होता है और चार साल उन्होंने फिजिक्स के साथ क्वांट्स भी पढ़ी होती है। तो जब वो एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए अपीयर होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कैट के अंदर, जैट के अंदर, आईएफटी के अंदर और भी बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर जिनके अंदर वो अपीयर होते हैं, जिनके अंदर क्वांट्स एंड हायर डीआईएलआर आता है, तो उनको ये क्लियर करने में कोई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। अगर वो थोड़ी बहुत पढ़ाई करते हैं, मॉक्स देते हैं, अपना एनालिसिस उनका करते हैं, तो श्योरली वो इन सारे एग्जाम्स के जो क्वांट एंड डीआईएलआर सेक्शन है उसको निकालने में उनको एक एज रहता है, वो इजीली उनको एस कर सकते हैं। एंड अगर वो अच्छा स्कोर लाते हैं तो श्योरली वो एक अच्छे बी स्कूल को भी कन्वर्ट कर सकते हैं और वहां से वो अपनी मैनेजमेंट की और MBA की एजुकेशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ टॉप रीजंस जिनकी वजह से मैंने आपको बताया कि क्यों बीटेक वाले बच्चों को MBA के अंदर आना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर कर देना। आप और अपनी वीडियो के सजेशंस मुझे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हो, हम उनके ऊपर फ्यूचर के अंदर वीडियोस बनाते रहेंगे। सो प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पे जरूर कनेक्ट हो जाना। अगर आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.